हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। CSJMU Kanpur University से लेकर जो बहुत छात्र परेशान थे, फाइनली उनका इंतजार यहाँ पर खत्म हो चुका है। पर्यावरण का जो भी आप लोगों ने फॉर्म भरा था उसका जो बैक पेपर का, अगर आप फेल थे या कुछ भी थे तो उसके लिए यहाँ पर 20 से आप सभी लोगों के एग्जाम्स होने थे। लेकिन भैया आप सभी लोग कंफ्यूज थे कि आपका एग्जाम क्या होगा, टाइमिंग क्या होगी, काफ़ी सारा परेशान थे आप सभी लोग। तो मैंने आपको वीडियो बना के बताया था कि आप परेशान मत होइए, एक दो दिन में आपकी सारी जो जानकारी है वो नोटिस द्वारा या आपको एडमिट कार्ड द्वारा बता दी जाएगी। तो फाइनली यहाँ पर नोटिस आ चुका है, इस कॉलेज में होगा 10 बजे से 12 बजे तक आपका एग्जाम होना है। अभी आपको वीडियो को स्किप मत करना है, अभी पूरी जो पॉलिसी है उसको आपको पढ़ अच्छे से समझ लेना है, तभी आपको इस वीडियो को स्किप करना है। और यहाँ पर परीक्षा केंद्र की सूची भी आ चुकी है, एडमिट कार्ड भी यहाँ पर जारी हुए हैं, आपको डाउनलोड कैसे करना है इसके बारे में भी आपको बताऊंगा। तो ये नोटिस है, सीधा आपको यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से नोटिस वाले ऑप्शन पर ले चलता हूँ, वहीं पर आपको पूरी जानकारी बताता हूँ। काफ़ी दिनों के बाद यूनिवर्सिटी का वीडियो आ रहा है क्योंकि अभी तक कोई भी अपडेट नहीं आ रही थी यूनिवर्सिटी की। और जो मैं अलग टॉपिक पर वीडियो बना रहा था, जो अभी गदर टू आई है, तो उसमें उस वीडियो में आप सभी लोग प्लीज़ प्यार दिखाइएगा, उस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग देखिएगा और comment करके बताइएगा। और यहाँ पर हम सीधा नोटिस पर चलते हैं और टेलीग्राम से जुड़े नहीं हैं तो टेलीग्राम से आप सभी लोग जुड़ जाइएगा। यहाँ पर हम नोटिस को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं इस नोटिस को यहाँ पर पब्लिश किया गया है। आप लोग यहाँ पर अच्छे से डेट वगैरह सभी कुछ देख सकते हैं। छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी की तरफ से इस नोटिस को पब्लिश किया गया। इस नोटिस में क्या बताया गया है आपको अच्छे से समझना है, वीडियो को स्किप मत करना है। यहाँ पर बताया गया है कि आदेशानुसार अवगत कराना है कि सत्र 2022-23 के स्नातक अंतिम वर्ष के ऐसे छात्र छात्राओं को जो पर्यावरण अध्ययन में किसी कारणवश कोई भी प्रॉब्लम हो गई थी तो एक अवसर प्रदान करते हुए उनका बैक पेपर दिनांक 20/8/2023 को कराए जाने का निर्णय लिया गया था। इस संबंध में परीक्षा केंद्रों का निर्धारण निम्नवत किया गया है। आप लोग यहाँ पर अच्छे से देख सकते हैं, आपको यहाँ पर समझ लेना है। ये आपके जो यहाँ पर पहले आपका जनपद दिया रहेगा, उसके बाद परीक्षा केंद्र होगा जहाँ पर आपका एग्जाम होगा, उसके बाद परीक्षा की तिथि एवं समय यहाँ पर दिया रहेगा। तो सबसे पहले अगर आप कानपुर नगर के स्टूडेंट हैं तो आपका इस कॉलेज में नवाबगंज कानपुर में आप लोग देख सकते हैं, इस कॉलेज में यहाँ पर होगा और टाइमिंग यहाँ पर रहेगी 10 से 12 बजे तक रहेगा, 20/8 को यहाँ पर होगा। उसके बाद अगर आप औरैया, पहले तो कानपुर नगर और कानपुर देहात के हैं तो इस कॉलेज में होगा, यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हो। उसके बाद अगर आप औरैया और इटावा के हैं तो आपका इस कॉलेज में होगा, कॉलेज इटावा में। उसके बाद से अगर आप फर्रुखाबाद के हैं और कन्नौज के हैं तो आपका DNPG college Fatehgarh Farrukhabad में यहाँ पर होगा, आप लोग यहाँ पर अच्छे से देख सकते हैं। उसके बाद से अगर आप उन्नाव के हैं तो इस कॉलेज में होगा, यहाँ पर आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, वरना आप टेलीग्राम पे आ जाइए। टेलीग्राम की आईडी है myhelpshivam, वहाँ पर इस नोटिस को मैं डाल दूंगा, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का, तो आप वहाँ पर आ जाइए, वहाँ पर इस पीडीएफ को मैं डाल दूंगा, अच्छे से आप लोग समझ सकते हैं। उसके बाद अगर आपका जो हरदोई और उन्नाव में है तो आपका इस कॉलेज में होगा। उसके बाद लखीमपुर खीरी में है तो भगवान दीन आपका जो महाविद्यालय इसमें यहाँ पर कराया जाएगा लखीमपुर खीरी वाले के लिए। उसके बाद अगर आप रायबरेली के छात्र हैं तो रायबरेली वालों के लिए डॉक्टर अम्बेडकर राजकीय महाविद्यालय ऊंचाहार रायबरेली में कराया जाएगा। सीतापुर के हैं तो इस कॉलेज में कराया जाएगा। तो ये अपडेट ही और बाकी टाइमिंग और डेट सभी की एक ही रहेगी। आप लोग यहाँ पर अच्छे से देख सकते हैं। अब आपको वेबसाइट पर लेकर चलता हूँ कि कहाँ से आपको जो एडमिट कार्ड है वहाँ कहाँ से आपको निकलेंगे, कैसे क्या करना पड़ेगा। सीधा आपको ये आप समझ गए होंगे तो comment करके मुझे बता दीजिएगा। अब आपको सीधा वेबसाइट पर लेकर चलता हूँ। हम वेबसाइट पर आ चुके हैं। उसके बाद से वेबसाइट पर आने के बाद आपको यहाँ पर थ्री लाइन के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है यहाँ पर। तो जैसे हम यहाँ पर क्लिक करते हैं उसके बाद स्टूडेंट सर्विसेज के ऑप्शन पर जाना है। वैसे इसका जो आप डायरेक्ट लिंक लेना चाहते हैं तो मुझे comment करके बताइएगा। एग्जामिनेशन के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको annual exam for submission form submission के ऑप्शन पर क्लिक करना। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि यहाँ से आप सभी लोग फॉर्म को भरते थे। उसके बाद से यहाँ पर सारी जानकारी मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप प्रिंट वगैरह नहीं लिए थे तो यहाँ से ले सकते हैं। और अगर आप रजिस्ट्रेशन नंबर ट्रांस जो आईडी है वो भूल चुके हैं नंबर, तो आप यहाँ से क्लिक करके आप यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करके उसके बाद से यहाँ पर आप सभी लोग नीचे देख सकते हैं तो आपको डाउनलोड एडमिट कार्ड का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, लेकिन मुझे यहाँ पर अभी शायद पता नहीं चल रहा कि यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पर्यावरण का बैक पेपर तो रेगुलर प्राइवेट का दिखा रहा, लेकिन यहाँ पर 2023 लिख के नहीं आ रहा है। तो अभी हमारे पास कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है तो मैं चेकआउट नहीं कर पा रहा हूँ। आप अगर प्राइवेट हैं या रेगुलर हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और ट्रांजैक्शन नंबर डाल के देखेंगे। अगर ये लेटेस्ट होगा 2023 का तो आप इसको सर्च के ऑप्शन पर डाउनलोड करके देख लेंगे। अगर यहाँ से कुछ प्रॉब्लम बता रहा, ट्रांजैक्शन फेल्ड बता रहा है, तो आपको फिर थोड़ा सा आपको वेट करना है। कल तक यहाँ पर शायद नया लिंक एक्टिवेट हो जाए और यहाँ पर जब आएंगे तो यहाँ पर शायद आपको जो इन्वायरमेंटल स्टडीज़ करके आपको 2023 का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आप वहाँ से डाउनलोड करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ से डाउनलोड करके देख लेंगे, अगर यहाँ से हो रहा तो ठीक है, वरना आप परेशान मत होइएगा। आप कल तक वेट करिए, क्योंकि कल दो दिन पहले एडमिट कार्ड आते हैं, तो आप सभी लोग परेशान मत होइए। बाकी ये सब जानकारी मैंने आपको बता दिया है। इसका अगर आप डायरेक्ट लिंक लेना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे आ जाइएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।